गाइज, इस वीडियो के अंदर बात किया जाएगा कि आपके पेट और आपके नाभि में क्या-क्या परिवर्तन आता है जैसे ही आपकी प्रेगनेंसी रुकती है। इस वीडियो में कुछ सीक्रेट जानकारी भी बताई जाएगी जो अब तक आपको किसी ने नहीं बताया, क्योंकि मुझे भी ये तब पता चली, मेरी कुछ सब्सक्राइबर ने बताया कि उनके साथ सेम ये चीज़ें हो रही थी। तो गाइज, वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा, तब जाकर आपको पूरी चीज़ें पता चलेगी कैसे चुटकियों में आप अपने हाथों से जस्ट प्रेस करने के अनुसार ही अपनी प्रेगनेंसी रुक चुकी है, इसका आप जांच घर बैठे खुद कर सकती हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट किया जाए। वेलकम, मेरा नाम है श्वेता और आप देख रहे हैं SAHELI CLUB। पहली बार अगर आए इस चैनल पे, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और आप इस वीडियो को भी लाइक कीजिएगा। यहाँ पे हम ये बात करते हैं कि जैसे ही आपका पीरियड डेट मिस होता है, कुछ लक्षण पीरियड डेट मिस होने के पहले के होते हैं, कुछ लक्षण बाद के होते हैं। तो इस दोनों ही लक्षण को मैं मिक्सअप करके इस वीडियो में बता रही हूँ, क्योंकि आ, कुछ जिज्ञासा जो जानने की होती है प्रेगनेंसी रुकने की, वो पीरियड मिस होने से पहले ही समझ में आने लगती है। यहाँ अगर हम बात करें पेट में परिवर्तन की, तो ऑब्वियस सी बात है आपको गैस बनना स्टार्ट होगा, आपको ब्लोटिंग की समस्या आ सकती है, पेट फूल सकता है, पेट के निचले हिस्से में दर्द रह सकता है। अब रही बात नाभि की, जो मैंने बताया था सीक्रेट बातें, नाभि में यही परिवर्तन आता है कि नाभि के जस्ट नीचे या तो आप लेफ्ट साइड जाइए या तो राइट साइड जाइए। आप यूट्रस को देखिए इस तस्वीर के थ्रू, यूट्रस के अंदर दो ओवरीज है, एक राइट ओवरी एक लेफ्ट ओवरी। तो अगर इस महीने आपने लेफ्ट ओवरी से एग रिलीज किया है तो नाभि के लेफ्ट साइड में दर्द होगा, और अगर आपने राइट ओवरी से एग रिलीज किया है तो नाभि के राइट वाले साइड में आपको ये दर्द होने वाला है। ये तब ज़्यादा समझ में आता है जब आप इस हिसाब से प्रेस करेंगी अपने पेट के निचले हिस्से को, तब अचानक से आपको ये चीज़ें पता चलेगी। अब यह है कि जब पीरियड मिस होता है तब कौन से लक्षण इसमें ज़्यादा से ज़्यादा समझ आते हैं। वो जब पीरियड मिस होते टाइम ही आपको एक ब्लीडिंग आती है, इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग। ये ब्लीडिंग जो है लगभग सभी को आती है, लेकिन कुछ महिलाएं इसे पीरियड्स भी समझ लेती हैं। हालांकि ये पीरियड्स पूरी तरीके से अलग होती है। अब तक कई महिलाओं के डाउट को मैंने क्लियर किया है। अगेन मैं फिर से एक बार क्लियर करना चाहूँगी कि जो इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग होगा, जो पीरियड्स जैसा ब्लीडिंग आएगा, वो सिर्फ एक दिन के लिए आता है, बहुत कम क्वांटिटी यानी एक या दो चम्मच के बराबर ही आएगा, जिससे आप बहुत आसानी से जान लेंगे कि ये प्रेगनेंसी रुकने वाली ब्लीडिंग है, ना कि पीरियड्स वाली है, क्योंकि पीरियड्स चार, तीन से चार दिन के लिए होते हैं। आपको वो पेन भी होता है और अलग तरह का जैसे रेगुलर बेसिस पे होता है वो आपको ऑलरेडी पता है। तो इस दोनों में फ़र्क अब आप आज के आज I think समझ चुकी होंगी, क्योंकि अगेन मैंने इस बात को बताया। सो गाइज, यहाँ जो है आपके डाउट को क्लियर किया गया, कुछ लक्षण बताए गए जो ऑब्वियस सी बात है, आप चाहे तो अभी इस लक्षण को ट्राई कीजिए और जानिए। और अगर कुछ मन में डाउट है तो डेफिनेटली मुझे नीचे कमेंट कीजिएगा। और पहली बार इस चैनल पे आए होंगे तो सब्सक्राइब करते हुए जाइएगा। मिलती हूँ आप सबसे कल की वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.